भारती एक रहाक अगर आप नई गाड़ी लेने की सोच रहे हैं तो कुछ दिन का इंतिजार आप के लिए शांदर खुशकाबरी लेकर आ रहा है आप सभी की फेवरिट कार्ड निर्माता कंपनी महिंद्रा मोटर्स इस फेस्टिव सीजन के मौके पर आप सभी आम आद्मी और भारती ग्रहाकों के लिए एक शांदर गाड़ी के रूप में एक तौफा लेकर आ रही है जी हाँ आप सबी आम आदमी और बहाती आम आदमी ग्रहकों को देखते वे कंपनी अपनी एक नए गाड़ी लॉंच करने की फिर आख में है इस कारी का नाम बताया चारा है महिंदरा XCV-2OO जो कि महिंदरा के कॉमपेक्ट HCV सेग्मेंट कर्टेगरी में लॉंच करी जाएगी और ये गाड़ी कंपनी स्पेशली आम आदमी और अपने मिडर रेंच वाली ग्रहकों को देखते वे लॉंच कर रही है महिंदरा के शांदर उर्चबरदस, महिंदरा स्कॉल्प्यो के शांदर लॉंच के बाद अब अगली बारी होने वाली है महिंदरा की नई कॉमपेक्ट माइक्रो HCV XCV-2OO की बारे में ये गाड़ी XCV-300 के नीचे केटरिगरी में कंपनी लॉंच करेगी जो की लॉंच होते ही और्टो मोबाल सेक्टर में तहलका मचा देगी तुकि दोस्तों इस काड़ी की कम कीमत ये इस काड़ी की सबसे बड़ी और शांदर वज़ा होने बारी है कमपनी इस काड़ी को 4-6 लाक रुपे की एक शरूम बेस मॉडल राशी पर लॉंच करेगी और इस काड़ी में आपको एक कॉमपेक्ट XCV डिजाइन देखने को मिलेगा जो ना कि आपको डिजाइन और XCV की फील और दिखने में भी रोड पे चलते वे काफी दमदा लगेगी साथ इसमें आपको लेटेस फीचर्स टेकनोलोजी और नए पावर्फुल माइलिज वाला इंजन देखने को मिलेगा जो कि आपके सफर को शांदर बनाएगा अगर दोस्तों हम बात करते हैं इस आने वाली न्यू कॉमपेक्ट HCV के डिजाइन और स्पेसिफिकेशन के बारे में तो 2022 महिंदरा XCV2O कुछ ऐसे नए डिजाइन प्रेटफॉर्म पर तयार करी गई है जो कि दिखने में और आपको शांदर HCV की फील कराएगी गाड़ी के फ्रेंट लुक को कमपनी ने एक शांदा स्पोर्टी सेटप देती वे इसमें महिंदरा की नए सिगनेचर ग्रीन और नए क्रोम प्लेटिड लोगों का इस्तमाल करा है जिसमें आपको नए डियरेंज और डेटेम डेलिंग लाइट्स के साथ प्रोजेक्टर हेड़न सेटप यूडिट मिल जाएगी साथ इसमें आपको नीचे की तरफ इंटीग्रेटिड फोगलेंज डूल टोन फ्रंट बंपर के साथ गाड़ी के फ्रंट लुक को एक स्पोर्टी सेटप में दिखा रहे है रेर साइट पे आपको सी शेप एलडी टेल लम सेटप और महिंदरे एक स्वीवी की बड़ी सी क्रोम बेजिंग नजर आएगी साइट प्रोफाइल में आपको दोस्तों इस पारी 12 से 13 इंच के 5 स्पोर्ट क्रोम प्लिटिड अलॉइब इस देखने को मिल जाएंगे जो कि इस गाड़ी के उबर लुक में चांद चांद लगा रहे है ये गाड़ी एक शांदार स्पोर्टी करवी क्रोसोवर डिजाइन में आपको दूल टोन कलर ऑप्शन्स में नजर आईगी जो कि रोड पे चलते में भारती गराकों का इशारा और ध्यान अपनी और पुरी तरीके से खैचने वाली है और लॉंच होते हैं ये गाड़ी काफी हिट होगी वहीं दोस्तों डिजाइन के मामले में तो ये गाड़ी हिट है ही वहीं इंटीर फीचर्स में भी इस गाड़ी के कोई कहने नहीं 2022 महिंद्रा XCV Compact XCV में कंपनी अपना लेटेस्ट टेकनोलोजी 506 सीटर डूल टोन वेंट इलेक्टिट सीट्स इंटीर देने वारी है जिसमें आपको एक शांदार अंबिशोल लाइटनिंग डेशपोर कंपनी का लेटेस्ट 15 इंच का सेंटर कंसूल टस्किन सिस्टम देखने को मिल जाएगा जो कि आप अपनी वॉइस कमार्ण और 20 प्लस कनेक्टेड फीचर्स के थूरू कंट्रोल कर सकेंगे इतना नहीं कारी में आपको परावर स्टेरिंग विल, स्टेरिंग मांटेट कंट्रोल्स, ओटोमेटिक ड्राइवेज जोन कंट्रोल एसी और एर प्यूरी फायर समन्द एक पेरिनोरोमिक सन्रूफ भी देखने को मिल सकती है जो कि शान्दा नोच EBL के साउंड सराउन सिस्टम के साथ आईगी साथ साथ इसमें आपको चाह से फाच, एर बैक्स और दो-360 डिगरी कैमरा कारी के फ्रेंट और रेर में देखने को मिलेंगे जो कि आपके सफर को सेफ और आपके इंटीर को एक प्रीमियम के साथ सथ आपको एक कमफर्टीबल फील देते हुए आपके सफर को अराम दायग बनाएंगे वही दोस्तों गारी के अगर हम परफोर्मेंस की बात करते हैं तो महिंद्र की आने वाली के नई कॉमपर्ट ऐसे भी परफोर्मेंस के मामले में भी कुछ कम नहीं इसमें कमफर्टी अपना लेटेस्ट 1.2 लीटर का एम होक पैट्रोल इंजन का इस्तमाल करेगी जो की 90 HP की पावर और 140 अनम तक का टॉक जेनरेट कर पाने की शमता रखता है 37 में आपको Automatic Gearbox और शांदर Hybrid Technology का इस्तमाल करते हुए 25-30 के MPL तक का मालेज अराम से आपको इस कारी में देखने को मिल जाएगा जो कितनी कम कीमत में काफिर दमदार बाद बताई चारी है तो दोस्तों अगर आप भी नई गाड़ी हो रहेगा HCV लेने की सोच रहे है तो कम कीमत में महिंद्रा की आने वाली की नई एक्सिवी 2W आपके लिए Best Option साबित हो सकती है इस कारी का लॉंच कुछी दिरों में Company Reveal करने वाली है तो अगर आप भी इस कारी को खरीदना चाहते तो अपने रहे हमें कमेंट बॉक्स में लिखके ज़रूर बताईगा इस वीडियो के लाइक कीजेगा और चित्ता हो सके इस वीडियो को आम आद भी तक शेयर कीजेगा तो मैं थे अगली वीडियो में दोस्तो तब तक के लिए धन्यवाद